Hello intelligence, welcome to Akshay Chopra maths. बेटा आज की इस वीडियो में हम टेंथ क्लास Standard Maths का ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का पेपर डिस्कस करेंगे, जिसका कोड थर्टी सिक्स थ्री और सेट थ्री है। आज हम इसका सेक्शन सी डिस्कस करने वाले हैं। सेक्शन ए और सेक्शन बी हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो बेटा जितने भी हम आज तक पी वाई क्यू कर चुके हैं प्लस जितने भी सैम्पल पेपर कर चुके हैं, सबका लिंक बेटा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप डिस्क्रिप्शन में विजिट करना ताकि आप पुराने पेपर्स को भी अच्छे से देख सको। चलिए सेक्शन सी से स्टार्ट करते हैं। सेक्शन सी का first question, the question number twenty six is prove that sine theta plus cos theta multiplied by tangent theta plus cotangent theta is secant theta plus cosecant theta. Okay, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड नोट कर लेते हैं, sine plus cos, tangent plus cotangent. ठीक है, तो left hand side is sine theta plus cos theta multiplied by tangent theta plus cotangent theta. Okay, यही थी लेफ्ट हैंड साइड। अच्छा, अब देखो इसको सोल्व करना है। आपको मैंने बोला हुआ सबसे सिंपलेस्ट वे क्या होता है, सबको साइन कोस में चेंज कर दो। तो इसको साइन कोस में चेंज करेंगे, it will be sine theta by cos theta plus cotangent is cos theta by sine theta, simple. Okay, तो बेटा जब हम इसका एल सी एम करेंगे, ध्यान से देखना, मैं एल सी एम करने जा रहा हूँ, उससे क्या होगा बेटा, साइन यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, कोस राइट साइड में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो it will become sine square theta plus cos square theta, और नीचे क्या बन जाएगा, sine theta multiplied by cos theta. यही होता है एल सी एम, है ना। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री में बेटा आपका एल सी एम स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो it will be equals to sine theta plus cos theta. अच्छा बेटा, sine square theta plus cos square theta तो वन होता है, तो हमारे पास क्या बचा, सिर्फ यही बचा one upon sine theta into cos theta. मेरी बात को समझ गए? ठीक है, अब देखो ये sine theta into cos theta दोनों के नीचे है, मैं बेस अलग अलग करने जा रहा हूँ। तो sine theta upon sine theta multiply cos theta plus cos theta upon sine theta multiply cos theta. Okay, तो यहाँ से बेटा कोस कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से साइन कैंसिल हो जाएगा। वन अपॉन कोस क्या होता है, वन अपॉन कोस यानी कि सीकेंट आ गया, ठीक है, और वन अपॉन साइन क्या होता है, कोसीकेंट आ गया। और अगर तुम ध्यान से क्वेश्चन को देखो तो यही तो प्रूव करना था, secant theta plus cosecant theta, ठीक है, which is our right hand side. और ये क्वेश्चन हो गया प्रूव, समझे? ठीक है, बिल्कुल आसान, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number twenty seven. Yes, the question twenty seventh is a natural number when increased by twelve. मतलब एक नेचुरल नंबर है जब उसमें बारह प्लस कर दिए जाते हैं, इंक्रीज का मतलब प्लस करना, डिक्रीज का मतलब माइनस करना, is equals to one sixty times its reciprocal. अपने रेसिप्रोकल का वन सिक्सटी टाइम हो जाता है, तो हमें वो नंबर फाइंड करना है। तो हमारी वही बात है कि जो भी फाइंड करना है उसको एक्सलेट कर लेते हैं। Find the number, so let the number, ठीक है, तो ये बन जाएगा let the number. तो वो जो हमारा नंबर है वो क्या है, नंबर इक्वल्स टू एक्स। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है, The question says a natural number when increased by twelve, जब उसको बारह बढ़ा देंगे, मतलब एक नेचुरल नंबर है जब उसको इंक्रीज कर दिया ट्वेल्व के तो वो किसके इक्वल हो जाता है, वो इक्वल हो जाता है one sixty times its reciprocal. इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, वन बाई एक्स। तो बन गई इक्वेशन, ठीक है। तो इक्वेशन बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे जैसे उसने इंग्लिश में बोला वैसे वैसे हम मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में लिखते जाएंगे। तो एक्स को वहाँ मल्टीप्लाई कर दो तो ये बन जाएगा x square plus twelve x और ये माइनस वन सिक्सटी बन जाएगा इधर आके इक्वल्स टू जीरो। तो ये बन गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सिंपल। अब इसको सॉल्व करो, चाहे फैक्टराइजेशन मेथड से करो चाहे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से करो, वो आपकी इच्छा, ठीक है। फैक्टराइजेशन से करते हैं वन सिक्सटी। अच्छा देखो वन सिक्सटी के मैं फैक्टर कर देता हूँ, या सॉरी बच गया, चलो वन सिक्सटी के फैक्टर यहाँ पे करता हूँ मैं, two eighty, two forty, two twenty, two ten, ठीक है, two five and five one. अब तुमको फैक्टर क्या करने हैं बेटा, फैक्टर कैसे बनाने हैं, प्लस माइनस करके आए ट्वेल्व, कितना आना चाहिए ट्वेल्व। तो अब देखो इनकी पेयरिंग कर लो, किस अकॉर्डिंग पेयरिंग करोगे कि प्लस या माइनस करके ट्वेल्व बन जाए। आ, इसमें अगर हम two two ज़ार फोर टू ज़ार एट और टू टू ज़ार फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, हाँ ठीक है, ये वाले कर लो, ठीक है। एक क्या बन जाएगा एट और एक क्या बन जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। अब एट और ट्वेंटी को आपस में जब माइनस करोगे तो ट्वेल्व आ जाएगा ना अपना, ठीक है। और ये देख लो ट्वेल्व ही अपने को चाहिए था, ठीक है। चलिए तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर। अच्छा अब ट्वेल्व पॉजिटिव है तो ट्वेंटी अपना पॉजिटिव में आएगा और एट अपना नेगेटिव में आएगा, ठीक है। Minus one sixty equals to zero, okay. तो x common x plus twenty minus eight common x plus twenty equals to zero. तो यहाँ पर बन जाएगा जब एक्स प्लस ट्वेंटी कॉमन आएगा तो x minus eight equals to zero, okay. तो x की दो वैल्यूज आ गई माइनस ट्वेंटी एंड एट, ठीक है। लेकिन अब क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या था, इनमें से कौन सी वैल्यू रिजेक्ट करनी है कौन सी रखनी है। उसने बोला था a natural number, natural number की बात हो रही है। अब नेचुरल नंबर नेगेटिव थोड़ी होता है, ट्वेंटी, ओ ठीक है सॉरी, ठीक है। तो x is equals to minus twenty is rejected why as it is not a it is not a natural number. क्यों? क्योंकि ये एक नेचुरल नंबर नहीं है, ये एक नेचुरल नंबर नहीं है, ठीक है। तो जो हमारा आंसर क्या होगा, therefore the number is eight. तो therefore the number equals to eight, ठीक है। तो वो जो अपना नंबर है उसकी वैल्यू क्या आई है एट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका और वाला पार्ट, वो भी इसी की तरह बिल्कुल अच्छा, बिल्कुल सुंदर सा, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। देखना बी पार्ट में क्या है, if one root of the quadratic equation x square plus twelve x minus k equals to zero is thrice the other root. अगर एक रूट दूसरे रूट का क्या है बेटा थ्राइस, थ्राइस का मतलब क्या होता है बेटा थ्री टाइम्स, थ्राइस का मतलब होता है थ्री टाइम्स, मतलब तीन से मल्टीप्लाई, ठीक है। मतलब इसका एक रूट दूसरे रूट का थ्राइस है, तो हमें के की वैल्यू बतानी है। तो पहले तो इसको लिख लो x square plus twelve x minus k equals to zero.
तो ये आ गया question number twenty seven again, ठीक है, x square plus twelve x minus k equals to zero, हाँ यही थी, ठीक है। अच्छा उसने बोला है रूट्स, तो let roots B, तो बेटा अगर एक रूट अल्फा है तो दूसरा रूट क्या हो जाएगा, थ्री टाइम्स अल्फा हो जाएगा, क्योंकि उसने बोला है एक रूट दूसरे का थ्राइस है। तो देयरफॉर अगर मैं सम ऑफ रूट की बात करूँ, सम ऑफ रूट क्या होता है, minus b upon a, minus b upon a, बात को समझे। तो फोर अल्फा की वैल्यू क्या हो गई माइनस ट्वेल्व और अल्फा की वैल्यू क्या आ गई माइनस थ्री, इतना तो क्लियर है, ठीक है। अब देखो हमें दोनों रूट्स फाइंड करने की जरूरत नहीं है, एक रूट आ गया ना अल्फा, तो रूट का मतलब क्या होता है कि मैं उसको एक्स की जगह पुट करूंगा तो आंसर इक्वल टू जीरो आएगा। तो therefore minus three square plus twelve into minus three minus k equals to zero, तो ये बन गया nine minus thirty six minus k equals to zero. तो नाइन माइनस थर्टी सिक्स कितना होता है बेटा, minus twenty seven minus k equal to zero, तो के की वैल्यू क्या आ गई नेगेटिव ट्वेंटी सेवन, और यही अपने को फाइंड आउट करनी थी, ठीक है। देख लो बिल्कुल आसान, बिल्कुल ईजी, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर। हाँ जी, तो question number twenty eight says find the ratio in which the line segment joining the points six comma three and minus two minus five divided by x axis. तो एक्स एक्सिस इस लाइन को किस रेशियो में डिवाइड करना है, तो points are six three and minus two minus five. सबसे पहले पॉइंट्स लिख लेते हैं। uh, हाँ, twenty eight number question, the two points are point number A and this is point number B. Point A is six comma three and point B is minus two and minus five. तो ये कोई भी पॉइंट है which is on x axis, मतलब उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है, वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो होगा। अच्छा अब आपको मैंने शॉर्ट वे भी बताया हुआ है कि जब भी एक्स या वाई एक्सिस की बात आए तो जो कोऑर्डिनेट जीरो है ना उसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो let the ratio be m ratio n, ठीक है। वैसे के रेशियो वन से करते हैं, मैं आपको एम रेशियो एन से भी करके दिखा देता हूँ, जो आपको आसान लगे पेपर में कर लेना। तो मैं वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू फाइंड कर रहा हूँ, तो वाई कोऑर्डिनेट किसके इक्वल हो जाएगा, एम इंटू माइनस फाइव, ठीक है, प्लस एन इंटू थ्री, बात को समझ गए, ओवर एम प्लस एन। तो ये एम प्लस एन तो दूसरी तरफ जाके जीरो हो जाएगा, zero multiply m plus n, ठीक है। तो ये आ गया minus five m plus three n, okay. तो minus five m plus three n equals to zero, बात को समझ गए। तो फाइव एम किसके इक्वल हो गया बेटा, थ्री एन के इक्वल हो गया, ठीक है। और हमें रेशियो क्या चाहिए, एम रेशियो एन, तो m ratio n will be equals to three upon five, ठीक है। तो रेशियो क्या आ जाएगी, therefore ratio is three ratio five, और ये था अपना आंसर। सिंपल छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है। ये वैसे टू मार्क्स का है, इसने थ्री मार्क्स में डाल दिया। चलो twenty ninth is in a circle of radius twenty one centimetre, एक सर्कल है जिसका रेडियस क्या है बेटा, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर है। An arc subtend an angle sixty degree at the centre, central angle यानी कि थीटा दे रखा है, ओके।
Find the area of the sector, also find the length of the arc. तो area of the corresponding sector यानी माइनर सेक्टर का एरिया और माइनर आर्क की लेंथ पूछा, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन्थ है, ठीक है जी, बड़ा इजी, बड़ा ही छोटा सा अच्छा सा नन्ना सा मुन्ना सा क्वेश्चन है। चलिए हमें यहाँ पे जो सेंट्रल एंगल है that is given to be sixty degree और जो अपना रेडियस है that is given to be twenty one centimetre, ठीक है। तो चलिए कोरस्पॉन्डिंग सेक्टर यानी कि माइनर सेक्टर का एरिया निकालना, तो area of minor sector, okay. तो ये माइनर सेक्टर का एरिया फाइंड करना है, this will be equals to theta by three sixty degree multiply pi r square, okay. Theta is sixty degree upon three sixty degree multiply pi को हम ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ले लेंगे क्योंकि रेडियस क्या है ट्वेंटी वन और सेवन ट्वेंटी वन के आपस में कटिंग हो जाती है, तो सिक्स और सिक्स, ओके। तो ये बन गया अपना थ्री और ये आ गया इलेवन, ओके। तो it will be equals to eleven by twenty one, okay, multiplied by, sorry ये वन बाई सेवन भी तो है यहाँ पे, इसको भी लिख लो, चलो ये लो, नहीं ओके ओके सॉरी <laughs> ठीक है, eleven upon seven three ज़ा ट्वेंटी वन, ओके। और यहाँ पे twenty one multiply twenty one, एक ट्वेंटी वन कैंसिल आउट हो जाएगा और ये क्या बन गया, जितना भी मल्टीप्लाई करके सेंटीमीटर स्क्वायर अपना आंसर, ठीक है। Eleven one ज़ा eleven, one carry, eleven two ज़ा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और वन ट्वेंटी थ्री, तो two three one centimetre square अपना आंसर आ गया, ठीक है। हमें अब क्या फाइंड करना है, कोरस्पॉन्डिंग माइनर आर्क भी ना, तो length of minor arc, okay. तो ये जो माइनर आर्क है इसकी लेंथ फाइंड करनी है, it is also theta by three sixty degree पर, but here it is two pi r, okay. तो theta is sixty degree whole over three sixty degree multiplied by two multiply twenty two by seven and radius is twenty one. Again zero zero cancel out, six one are six, six six are thirty six, okay, two one are two, two three are six, three one are three, three seven are twenty one and seven and seven gets cancel out, only twenty two बचा। तो लेंथ ऑफ आर्क क्या आ गई अपने पास, लेंथ ऑफ आर्क आ गई twenty two centimetre, okay. Simple, बिल्कुल ईजी, बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन था, बस आपको फॉर्मूला आना चाहिए। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी पर। हाँ जी, the question number thirty says in the given figure, figure is here, okay, E is a point on C B produced of an isosceles triangle A B C in which A B and A C are same. ये ए बी और ए सी की लेंथ सेम दे रखी है, okay. If A D is perpendicular to B C, okay, and E F is perpendicular to A C, then prove that A B D and E C F are similar triangles, ठीक है। तो बेटा जो लेक्चर वीडियोस मैंने बनाई थी वो आई बटन में ऊपर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, प्लस वीडियो एंड में भी मिल जाएगा। मैंने जो आप वो ट्रायंगल वाला प्लेलिस्ट मेरी देख लोगे ना, तो ये मेरी गारंटी है आपको कभी भी ट्रायंगल में प्रॉब्लम नहीं आएगी बेटा। वहाँ पे मैंने बड़ी डिटेल में बताया हुआ कि कैसे ट्रायंगल्स को हम सिमिलर करते हैं, और वो चीज़ आपने देख ली ना, आप ज़िंदगी में कभी ट्रायंगल नहीं भूलोगे। देखो ए बी डी और ई सी एफ, जो भी आपको दो चाहिए उसको रफ में लिख लो पहले। ए बी डी इसको बना लो A B D, A B D, ठीक है, ए बी डी और ई सी एफ ये लो ई सी एफ, ठीक है, इन दोनों को रफ में बना लिया। अब देखो ध्यान से जरा बेटा, सबसे पहले ये चीज़ दे रखी है A B equal to A C, ठीक है। जब ए बी और ए सी दो सेम है तो आपको ये नाइन्थ क्लास का रिजल्ट है कि जो दो साइड इक्वल होती हैं उनके अपोजिट एंगल भी सेम होते हैं। अब ए बी के अपोजिट कौन सा एंगल है, सी वाला, और ए सी के अपोजिट कौन सा एंगल है, बी वाला, तो ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देख लो ये बी वाला एंगल और ये सी वाला एंगल कोरस्पॉन्डिंग मिल रहे हैं, ठीक है जी। आगे क्या है, आगे उसने अच्छा दोनों को सिमिलर प्रूव करना ना, बड़ा ईजी है। ये एफ और डी नाइन्टी डिग्री दे ही रखा है, ठीक है, ये एफ और डी नाइन्टी डिग्री दे रखा है, ये रहा, ये अपना डी वाला एंगल नाइन्टी डिग्री है, ये एफ वाला एंगल नाइन्टी डिग्री है। बात को समझ गए। तो एक ट्रायंगल में जब दो एंगल आपस में सिमिलर हो जाते हैं, और सॉरी इक्वल हो जाते हैं, तो एंगल एंगल सिमिलैरिटी से दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाती हैं कि नहीं, ठीक है। तो अभी पहले आप लोग क्या कर लो, ये कर लो A B equals to A C, this is given, ठीक है। तो उसके अपोजिट क्या कर लो, angle C equals to angle B, यहाँ पे नाइन्थ क्लास का रिजल्ट लिख लो, angles opposite to equal sides are equal, ठीक है, angles opposite to equal sides are equal. अब देख लो in triangle A B D, in triangle A B D and triangle E C F और ट्रायंगल ई सी एफ, समझे। इसमें क्या कर दो, A B D equal to E C F, angle A B D equal to angle E C F, इसको हमने कर रखा है प्रूफ, ठीक है। कब प्रूव करा, ये रहा अभी प्रूव कर रहा है, ठीक है। चाहो तो ऐसे लिख लो angle E C F equal to angle A B D, ऐसे लिख लो चाहे, ठीक है। दूसरा क्या था, ये डी और एफ वाला एंगल परपेंडिकुलर है, A D B E F C, ठीक है। Angle A D B equal to angle E F C each ninety degree, okay. अब दो एंगल्स आपस में सेम हो गए तो ट्रायंगल सिमिलर हो जाती है। Therefore triangle A B D is similar to triangle E C F, कैसे, बाय एंगल एंगल सिमिलैरिटी, यही अपने को प्रूव करना था, सिंपल, ओके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, question number thirty one. What is question number thirty one, wait a minute, हाँ यहाँ पे एक लाइन लगा लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन बनाने के लिए, this is three one thirty one, okay. Now what it says, find the H C F and L C M of two six two five oh sorry six five and one one seven using prime factorization method. इन दोनों का एच सी एफ और L C M find out करना है, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन है तो प्राइम फैक्टराइजेशन करनी पड़ेगी, फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। सबसे पहले क्या था, ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स की प्राइम फैक्टराइजेशन होती है टू मल्टीप्लाई थर्टीन, ठीक है। उसके बाद था सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव की होती है फाइव मल्टीप्लाई थर्टीन, और उसके बाद था वन वन सेवन, उसकी होती है three into three into thirteen, ठीक है। अच्छा, अब उसने प्राइम फैक्टराइजेशन बोला तो आपको ये थोड़ा सा करना पड़ेगा पेपर में, ट्वेंटी सिक्स कर देना, ये टू फिर थर्टीन फिर थर्टीन वन, तो टू मल्टीप्लाई थर्टीन हो गया। इसी तरह से सिक्सटी फाइव है, सिक्सटी फाइव हो गया फाइव, उसके बाद आ गया थर्टीन और ये फाइव थर्टीन बन गया। फिर आ जाएगा वन वन सेवन, ठीक है, समझ गए, सॉरी हाँ अब दिख रहा है वन वन सेवन, तो ये वन वन सेवन क्या बन जाएगा बेटा, थ्री आ गया, ओके। ये क्या बन जाएगा, thirty nine, उसके बाद फिर से three and this is thirteen now. Okay, now what about H C F? H C F is common portion. इनमें कॉमन पोर्शन क्या बेटा? The common portion is thirteen. Okay, तो H C F is thirteen only. Okay, now what about L C M? L C M में क्या बेटा, पहले देखना है जो तीनों में कॉमन है that is thirteen multiply, फिर देखना जो दो में कॉमन है, दो में कुछ कॉमन नहीं है, बाकी जो भी बचा उसको एज it is लिख दो। फिर two five three and three, अब टू फाइव ज़ा टेन ना, और उसके बाद क्या है thirteen multiply three multiply three, अभी हमने करा थर्टीन थ्री थ्री, ये क्या होता है वन वन सेवन, और ये टू फाइव ज़ा टेन, तो ये बन जाएगा वन वन सेवन साथ में जीरो, तो ये बन जाएगा आपका एल सी एम। बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल ईजी, समझ गए। अब लास्ट क्वेश्चन करते हैं, इसका और वाला पार्ट बड़ा ही सिंपल है, prove that root two is irrational. ये तो बिल्कुल ही सिंपल है। ओके, रूट टू को इरेशनल प्रूव करना है, question number thirty one again. तो हम कैसे स्टार्ट करते हैं कि ऑन the contrary हम क्या करते हैं, पहले सपोज, क्या सपोज करना बेटा कि रूट टू is rational. क्या सपोज करना है कि जो रूट टू है वो क्या है, एक रैशनल है। ठीक है, आ, मैं मार्कर चेंज कर लेता हूँ बेटा minute. Root two is rational, okay. अच्छा, अब अगर रूट टू रैशनल है तो root two can be written as a upon b, okay, where a and b are integers. जहाँ पर ए और बी क्या है, इंटीजर्स हैं, और हम ले लेते हैं इनका एच सी एफ क्या है, H C F of a and b equals to one, this is equation number one, इसकी एंड में ज़रूरत पड़ेगी। अच्छा, अब देखो तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, b under root two equals to a, दोनों तरफ अगर स्क्वेयरिंग कर देंगे तो two b square will be equals to a square. Okay, getting my point? ठीक है जी। अच्छा, अब a square equals to two b square, that means that means two divide that means two divide a square, जिससे क्या होगा two divides a, two a को डिवाइड कर रहा है, टू ए को डिवाइड कर रहा है, therefore two is a factor of a. Two क्या है, ए का एक फैक्टर है, this is equation number two. Okay, अब देखो टू ए को डिवाइड कर रहा है, देखना टू ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा था तो two multiply something a square था, अब टू ए को डिवाइड कर रहा है तो यहाँ पे कर देता हूँ two multiply something equals to a होगा, बात को समझ गए। अब इस ए को बैक यहाँ पर पुट कर देते हैं तो therefore two b square will be equals to two c whole square. ठीक है, बिल्कुल एग्जाम्पल है आपके बुक की। तो two b square equals to four c square, यहाँ से two two ज़ार फोर कटिंग हो जाएगा तो b square will be equals to two c square. अब अगेन देखो बेटा, two multiply something a square था तो टू ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा था, again two multiply something b square का, तो टू डिवाइड कर रहा है बी स्क्वायर को, जिससे क्या पता चला टू डिवाइड्स बी। ठीक है, टू डिवाइड्स बी का मतलब क्या हो गया कि two is a factor of B, two भी बी का एक फैक्टर है। अब ध्यान देना बेटा, इक्वेशन वन क्या कह रही थी, उनका एच सी एफ वन है। इन दो चीज़ों का एच सी एफ वन होता है जब उनमें कुछ भी कॉमन नहीं होता। लेकिन इक्वेशन टू क्या बोल रही है, टू ए में है, इक्वेशन थ्री क्या बोल रही है, टू बी में है, यानी टू दोनों में प्रेजेंट है, लेकिन ये क्या कह रहा है, टू कहीं पे भी प्रेजेंट नहीं है। ठीक है, तो प्रॉब्लम आ गई ना। तो हम क्या लिखेंगे इसको, from equation number one, equation number two and equation number three. Okay, इससे क्या होगा, टू is, यहाँ पे वन को छोड़ो, टू एंड थ्री लिख लो, two is factor of two is factor of both A and B, two A और बी दोनों का फैक्टर है, which means H C F of A and B क्या होगा बेटा, टू होगा। Let it be equation number four. तो अभी प्रॉब्लम क्रिएट होगी क्योंकि इक्वेशन वन क्या कह रही है, एच सी एफ वन के इक्वल है, इक्वेशन टू क्या कह रही है, एच सी एफ टू के इक्वल है। ओके, बात को समझ गए। तो यहाँ से प्रूव हो जाएगा from equation number one and equation number four. ठीक है, we get क्या मिला हमें, कॉन्ट्राडिक्शन। हमें क्या मिला बेटा, कॉन्ट्राडिक्शन। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब होता है कि जो हमने सपोज करा वो गलत है। Therefore our supposition is wrong, मतलब जो हमने सपोज करा है वो क्या गलत सपोज करा है। और बेटा हमने सपोज क्या करा था, हमने क्या सपोज करा था, suppose that root two is rational, हमने रूट टू को रैशनल सपोज कर लिया था। Therefore under root two is not rational, वो रैशनल नहीं है। तो अगर रैशनल नहीं है तो क्या बचा, इरेशनल तो बचा। तो therefore under root two is irrational, और ये हो गया प्रूफ। बात को समझ गए, कितना आसान, बिल्कुल सिंपल सा प्रूफ है। तो बेटा ये थे आपके क्वेश्चन सेक्शन सी के। हम नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन डी के साथ मिलेंगे इसी तरह से, बिल्कुल ईजी, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्लस आई बटन में मिल जाएगा, प्लस वीडियो एंड में भी मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन डी के साथ। Till then good bye and take care.